अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. यहाँ पे देखिए इस तरह से जो वर्क वाली एक सलवार रहती है तो किस तरह से कटिंग की जाती है। देखिए इस तरह से ये जो वर्क है तो इस तरह से दोनों पोंचों पे वर्क दिया गया है, एक साइड में दिया गया है कपड़े के। तो यहाँ पे देखिए अब हम इसको दोनों पोंच दोनों पोंचों के पास ये वर्क है, सिर्फ नीचे है वर्क। ये देखिए पूरा प्लेन है बाकी का। तो एक साइड बहरहाल जो नीचे का हिस्सा रहता है दोनों पल्लों पे जो नीचे का हिस्सा रहता है उसी में आएगा ये वर्क। ये देखिए पूरा हमने कपड़ा इस तरह से फोल्ड किया है, अब देख सकते हैं। तो इस तरह से हमने फोल्ड किया, बाकी का पूरा प्लेन है, ये देख सकते हैं। थोड़ा सा ही इसमें वर्क दिया गया है। ये देखिए इस तरह से पीछे दोनों दोनों साइड अब हमको दोनों पार्ट निकालने हैं इसी में से। तो ये हमारा जो लेंथ है, जितना लेंथ है उतना ही हम पहले कट करके इसको निकाल लेंगे। यहाँ पे देखिए ये इस तरह से ये फोल्ड साइड है, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे नीचे खुली हुई साइड है। तो सेवन इंच ऊपर हम इस तरह से इसको बेल्ट के लिए छोड़ेंगे, नेफे के लिए ऊपर का सेवन इंच छोड़ते हुए हम यहाँ पे लेंगे। हमारी लेंथ है चालीस इंच, तो हम टू इंच एक्स्ट्रा लेंगे। फोर्टी वन है तो फोर्टी टू फोर्टी थ्री पे हम लेंगे यहाँ पे। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे नीचे हो गया थोड़ा सा टेप। तो यहाँ से हम इसकी लंबाई लेंगे अभी। ये देखिए सेवन इंच यहाँ पे हमने बेल्ट के लिए छोड़ा, इस तरह से हम लेंगे। तो हमने यहाँ पे इसकी लंबाई ले ली है। तो अभी हम देखिए इस तरह से कट करके निकाल लिया है। जो लाइन हमने यहाँ पे डाला था तो उसी के हिसाब से हमने निकाल लिया है। अब हम इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरह से फोल्ड करना है। वो उधर खुली वाली साइड है तो ये बंद वाली साइड है, तो हमको इसी में से दोनों पौंचा का निकालना है। तो यहाँ पे हम इसके पार्ट्स निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे अच्छे से। यहाँ पे अच्छे से इसको फोल्ड करना है। ये फोर लेयर में हो जाएगा एक फ्राई दोनों पोंचों का। ये देखिए इधर फोल्ड है, ये दो साइड इस तरह से खुली हुई है। ये जो फोल्ड है हम बाद में कट करके निकाल लेंगे। यहाँ देखिए ये जो फोल्ड है इसको कटिंग करके निकाल लेंगे। अब ये हमारा पोंछे पे आएगा, बॉटम पे या नीचे। अब यहाँ से हमारी कली आएगी। तो जो बचा हुआ कपड़ा है हम यहाँ पे कली लगाएंगे उसकी। ये देखिए इस तरह से जो बचा हुआ कपड़ा है हमने पूरे में इस तरह से फोल्ड करके रखा है। फोर फोल्ड है, ये देख सकते हैं आप, फोर फोल्ड कपड़ा है। तो ये देख सकते हैं फोर लेयर में है, चार पदर में। तो इस तरह से चार पदर आप कपड़े को पूरा बिछा लें। जो टेढ़ा मेढ़ा है वहाँ से इसको कट करके सीधा कट करके निकाल लेना है। ये देखिए इस तरह से कपड़ा है ये तिरछा, तो सीधा उसको निकाल लेंगे। अभी जो कपड़ा हमने देखिए इस तरह से रखा है बचा हुआ कपड़ा, ये हमारे पार्ट्स है। अब हम इसकी कली निकालेंगे। तो ये जो ओपन वाली साइड है हम इसको इस तरह से रखेंगे। ये देखिए ये ओपन वाली साइड के तरफ हमको कली लगाना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे ये जो बचा हुआ कपड़ा है हम इस तरह से रखेंगे, इसको इस तरह से अच्छे से बिछा लेंगे। ये देख सकते हैं इस तरह से हमने बिछाया है।
यहाँ से इसको कट करके निकाल लेंगे जो टेढ़ा मेढ़ा है। तो इस तरह से बिछाना है इसको। तो नीचे यहाँ पे पोंचा है हमारा, पोंचे का हिस्सा। तो ये देख सकते हैं, यहाँ तक हमारा पोंचा आएगा और यहाँ से इसकी कली इस तरह से आएगी। यहाँ पे हमारा क्रॉच एरिया आएगा। ये जो बचा हुआ कपड़ा है हम वहाँ पे बेल्ट निकालेंगे। तो इस तरह से पूरे में अच्छे से बिछा लिया है। हाफ इंच इसके ऊपर से हमें रखना है क्योंकि सिलाई के लिए भी चाहिए, मार्जिन के लिए कपड़ा। तो यहाँ से इस तरह से इसका अब हम मेजरमेंट डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए सेवन इंच का इस तरह से हमने टेप डालते हुए पूरे में यहाँ पर हम पूरा ले लिए हैं कपड़ा, क्योंकि हमको फोल्डिंग के लिए भी चाहिए नीचे। अब हमारा यहाँ पे हम पोंछा डालेंगे। ये देखिए इस तरह से पोंछे का जो है कपड़ा जो नीचे बचा हुआ है वो फोल्ड के लिए काम आएगा। तो यहाँ पे सेवन इंच का हमारा पोंचा है तो हम डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ले रहे हैं। आप एक भी ले सकते हैं, डेढ़ भी ले सकते हैं। आप अपना पोंचा अपने हिसाब से रखें जितना आपको चौड़ा चाहिए। तो यहाँ पे साढ़े आठ हम ले रहे हैं, सेवन इंच का पोंचा है तो डेढ़ इंच हम एक्स्ट्रा ले रहे हैं। तो यहाँ पे हम इसकी मार्किंग करेंगे, इस तरह से क्रॉस करेंगे बाहर की साइड। अब यहाँ पे देखिए ये इस तरह से कटिंग होगी यहाँ से, ये हमारा पोंचे के में मोड़ने के लिए काम आएगा। अब यहाँ पे हम क्रॉच एरिया लगाएंगे इस तरह से सेवन इंच ऊपर छोड़ा है हमने बेल्ट के लिए। अब यहाँ पे हमारा बेल्ट है, यहाँ पे क्रॉच एरिया है सोलह इंच, तो डेढ़ इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है। ये देख सकते हैं इस तरह से आप यहाँ पे इसका मार्किंग लगाएंगे, यहाँ से इसमें क्रॉस में मार्किंग लगाएंगे यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक इसमें क्रॉस में मार्किंग लगाएंगे। तो ये हमारा कली वाला पार्ट ये हो गया है। तो इस तरह से ये मार्किंग हमारी हो गई है। अब हम इसको कटिंग करेंगे, जो बचा हुआ कपड़ा है हम उसका बेल्ट बनाएंगे। तो ये देखिए हमने इसी तरह से इसको कट कर लिया है। हमारा ये पार्ट्स है, ये कली है हमारी, इसको इसमें जॉइंट हो जाएगी फ्रेंड्स। अब जो बचा हुआ कपड़ा है हम यहाँ पे अपना बेल्ट निकालेंगे। ये देखिए इस तरह से इसको अटैच हो जाएगी कली। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से है। तो ये जो सेंटर से है इसको हम कट करके निकाल लेंगे। ये जो प्याक है इसको कट करके, जो फोल्ड साइड है इसको कट करके अलग करेंगे, क्योंकि ये दो पार्ट में डिवाइड होने वाला है। दोनों साइड का एक एक पोंचा है ये। तो ये दोनों पार्ट इस तरह से ये तैयार हो गए हैं। ये हमारी कली हो गई है। अब हमारा बेल्ट निकालेंगे। तो ये जो बेल्ट के लिए जो कपड़ा यहाँ पे बचा है तो इसी में से हम बेल्ट के लिए कवर करेंगे। ये देखिए फोल्ड साइड है ये अंदर। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से जो बचा हुआ कपड़ा है बेल्ट के लिए आएगा। तो यहाँ पे देखिए शलवार का ये जो चौड़ाई है ये इक्कीस इंच है। तो इक्कीस इंच को हम हाफ करके डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से जब हम इसको फोल्ड करके डालेंगे तो यह आएगा साढ़े दस। तो हम यहाँ पे साढ़े दस में प्लस वन इंच एक्स्ट्रा लेंगे। तो साढ़े ग्यारह यहाँ पे हम इस तरह से टेप रखते हुए देखिए देखिए यहाँ पे इस तरह से टेप रखते हुए साढ़े ग्यारह पे हम मार्किंग करेंगे। और यहाँ पे नौ इंच का निकालेंगे। जो सेवन इंच हमने बेल्ट के लिए छोड़ा था, टू इंच एक्स्ट्रा सिलाई के लिए, तो नौ इंच का हम लंबाई निकालेंगे यहाँ पे बेल्ट की। और चौड़ाई में हम इस तरह से वन इंच एक्स्ट्रा लेते हुए निकाल लेंगे। देखिए इस तरह से हमने इसकी मार्किंग की है। अभी हम यहाँ पे इसको कट करेंगे। ये देख सकते हैं आप यहाँ पे इस तरह से हमने हमारी ये बेल्ट की भी कटिंग हो चुकी है। ये देखिए इसको अब हम यहाँ पे इस तरह से देखिए एक साइड फोल्ड है, एक साइड खुली हुई है। तो ये जो फोल्ड साइड है हम यहाँ पे इसकी कटिंग करके इसको भी अलग करेंगे। तो इस तरह से हमारे यहाँ पे salwar ki cutting कंप्लीट हो गई है। जो वर्क वाली सलवार रहती है, जो दोनों पोंचों पे इस तरह से जो वर्क आता है, तो इस तरह से इसकी kaliyan अलग, पार्ट अलग, बेल्ट अलग कट किया जाता है। तो इस तरह से यहाँ पे हमारी कटिंग कंप्लीट हो गई है। अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें। Thanks for watching.